चलिए स्क्रीन शेयर हो गई है और दिख रहा होगा व्हाइट बोर्ड सभी बच्चों को। आज हम लोग को फिर पढ़ना है कोरोजन से। कोरोजन से आगे देखना है आपको, कोरोजन के आगे देखना है। तो what is the corrosion, ऐसी बात हो रही थी, कोरोजन क्या है। कोरोजन सबसे पहले है कोरोजन, इस पर बात हो गई थी पिछले क्लास में, थोड़ा बहुत डिफिनीशन वगैरह हो गई थी। तो कोरोजन आप लोग अब तक समझ चुके होंगे, तीन बार में हम लोगों ने बात किया है। ये एक इलेक्ट्रोकेमिकल फिनोमिना है, इलेक्ट्रोकेमिकल फिनोमिना है मतलब इलेक्ट्रिसिटी इसमें इन्वॉल्व होती है। Slowly eating up of the metal है, मेटल का ईटिंग ईटिंग अप है, slowly eating up of the metal होता है ये कोरोजन, ठीक है। तो धीरे धीरे ये किसी भी आ, मैं अभी अपना स्पीकर कान से निकाल दे रहा हूँ, कोई बात होगी तो आप बताइएगा मुझे, चैट करिएगा तो मैं देख लूँगा। आ, सब लोग जुड़ चुके हैं, सूर्यकांत जुड़े हुए हैं इससे मेरे साथ, और कौन जुड़ा हुआ है, एक दो लोग और हैं, देव जुड़े हैं, बाकी सब गायब हैं, चलो कोई बात नहीं। तो ये इलेक्ट्रोकेमिकल प्रोसेस है, चलिए आगे शुरुआत करते हैं हम लोग। और कल इसके बारे में थोड़ा सा हम बात कर लिए थे, रस्टिंग के बारे में भी कल बात किए थे। तो आज हम लोग को जो बेसिकली मुख्य रूप से पढ़ना था वो रेंसिडिटी है। What is the rancidity? Rancidity क्या होता है रेंसिडिटी? तो एक चीज़ ये है, ऑक्सीडेशन जो है उसका डैमेजिंग इफेक्ट होता है अपने फूड पे, ठीक है, एंड ईटेबल्स पे। ऑक्सीडेशन का क्या होता है, ऑक्सीडेशन जो है भैया वो बर्बाद कर देती है हमारे जो फूड मटेरियल होते हैं। जैसे फूड मटेरियल में क्या क्या होते हैं, फूड मटेरियल्स में जैसे जो कुछ भी हम लोग खाते पीते हैं वो सारी चीज़ों को ऑक्सीडेशन की वजह से उसमें दिक्कत आती है, ठीक है। फूड फूड मटेरियल में भी वो भी स्पेशली कौन से वाले फूड मटेरियल जो जल्दी बर्बाद होते हैं वो होते हैं भैया ऑयली, ठीक है। Food stuff containing fat and oil stored for a long time. If a food material, if a food material, rancidity हम लोग देख रहे हैं, इफ ए फूड मटेरियल, अगर फूड मटेरियल है, if a food material food stuff containing, जिसमें क्या हो भैया, कंटेनिंग फैट एंड ऑयल, जिसमें फैट हो बेटा और ऑयल हो, ठीक है, on storing for a long time, on storing for a long time, अगर उनको लंबे समय तक लिए रखा जाता है, स्टोर किया जाता है, ठीक है, they develop unpleasant odour, बेटा देखो जैसे दुकान उकान पर नमकीन तुम लोग देखो अगर रखी रहती है कई बार पुरानी नहीं हो जाती तो पता चल जाता है, इसको बोलते हैं रेंसिडिटी। क्या बोलते हैं इसको? रेंसिडिटी बोलते हैं भैया। तो if a food material containing fat and oil are stored for long time they develop unpleasant odour. न केवल अनप्लेजेंट ऑर्डर होता है बल्कि टेस्ट भी होता है, ठीक है, एंड बैड टेस्ट। कैसा टेस्ट होता है भैया? Bad taste and bad taste, bad taste भी होता है ड्यू टू, क्यों होता है भैया? Due to aerial oxidation of fat. ऐसा इसलिए होता है क्योंकि भैया एरियल ऑक्सीडेशन होता है। किसका एरियल ऑक्सीडेशन होता है भैया? फैट का। तो अगर फूड मटेरियल है बेटा जिसमें फैट हो और ऑयल हो, इनको लंबे समय तक के लिए स्टोर किया जाए तो ये डेवलप कर लेते हैं अनप्लेजेंट ऑर्डर को और बैड टेस्ट को। क्यों? क्योंकि एरियल ऑक्सीडेशन होता है भैया फैट का। तो ये रेंसिडिटी होता है भैया, आप देखते हैं नमकीन वगैरह जल्दी जल्दी खराब हो जाती है, ठीक है। आप कहें कुछ लोग नमकीन जल्दी जल्दी खराब नहीं होती, जैसे हरी राम एंड सन्स है इलाहाबाद में, तो इसके पीछे वजह हो जाती है। इसके पीछे वजह मेन ये होती है, खराब क्यों नहीं होती है कि इसके पीछे मेन वजह ये होती है क्योंकि वो जो होते हैं कुछ बी एच ए और बी एच टी इस तरह के केमिकल्स यूज करते हैं। B H A and B H T कुछ तरह के केमिकल यूज करते हैं। तो इसका आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिए, मैं अभी इसको देख लेता हूँ आगे। स्क्रीनशॉट लीजिए जल्दी से। चलिए नेक्स्ट पेज पे आते हैं हम लोग। The rancid fat and oil, एक इसका डेफिनेशन हम लोग लिख लेते हैं। This phenomena of slow oxidation of fat and oil due to unpleasant smell and bad taste in them called as rancidity. जो फिनोमिना है स्लो एरियल ऑक्सीडेशन का, ठीक है, this phenomenon of, this phenomenon of slow aerial oxidation, slow aerial oxidation, slow aerial oxidation of fat and oil, of fat and oils, ठीक है, ड्यू टू, इससे क्या होता है भैया, leading to, leading to unpleasant odour, unpleasant odour, क्या लिखेंगे इसमें, unpleasant odour, leading to unpleasant odour and bad taste. इसके अलावा और क्या होता है, बैड टेस्ट होता है। तो इसी को कॉल्ड एज, is called as rancidity. इसको क्या बोलते हैं आप लोग, रेंसिडिटी बोलते हैं, इसको बोला जाता है भैया रेंसिडिटी। अच्छा, इस तरह के जो फैट और ऑयल हो गए उनको क्या बोलेंगे आप, रेंसिड बोलेंगे। इनको क्या बोलेंगे आप, रेंसिड बोलेंगे, ठीक। तो रेंसिड फैट और ऑयल से अनप्लेजेंट स्मेल और बैड टेस्ट आता है, तो इसलिए रेंसिड फूड स्टफ को जो है आ, हमें यूज नहीं करना चाहिए, हमारी बॉडी के लिए यूजफुल नहीं होते, हमारी बॉडी के लिए ये हार्मफुल होते हैं। तो how to rancidity prevented, रेंसिडिटी को हम लोग भैया कैसे प्रिवेंट करेंगे, रेंसिडिटी प्रिवेंटेड बाय, कैसे रोकेंगे बेटा, तमाम तरीके होते हैं, तो लोग बोला करो, जिसको जिसको आता है समझ में सब लोग बताया करो कैसे इसको प्रिवेंट करोगे बेटा रेंसिडिटी को, बाय यूजिंग ऑक्सीडेंट। ठीक है, अगले पेज पर चलते हैं हम लोग, कैसे हम लोग भैया रेंसिडिटी को प्रिवेंट कर सकते हैं। तो एक तो हम लोग ऑक्सीडेंट यूज करके भैया, ठीक है, by using antioxidant, by using antioxidant, antioxidants का यूज करके। और सवाल ये आता है कि एंटीऑक्सीडेंट होते क्या हैं। कुछ ऐसे सब्सटेंस होते हैं भैया, कुछ एडिटिव होते हैं। एंटीऑक्सीडेंट्स क्या हैं, कुछ एडिटिव हैं, these are some additive, some additives, additives, कुछ एडिटिव होते हैं भैया, जैसे बी एच टी है, जैसे बी एच टी है और बी एच ए है। तो what is the B H T? ये होता है butylated hydroxy toluene, butylated hydroxy toluene. और क्या होता है भैया, ब्यूटिलेटेड हाइड्रोक्सी एनिलीन। तो ये दो सब्सटेंस होते हैं भैया जिनको मिला करके हम लोग क्या करते हैं, ऑक्सीडेशन को रोक सकते हैं, क्योंकि ये सब क्या होते हैं, ये होते हैं भैया एंटीऑक्सीडेंट। एंटी मतलब अगेंस्ट होते हैं, नहीं होने देते, क्या नहीं होने देते, ऑक्सीडेशन। एंटीऑक्सीडेंट्स हैं, डेंट्स, ये एंटीऑक्सीडेंट्स हैं भैया। कुछ एडिटिव होते हैं बेटा जिनको मिलाने से क्या होता है, जैसे बी एच टी हो गया, बी एच ए हो गया, तो इनको मिलाने से ऑक्सीडेशन नहीं होता है, पहली बात। दूसरी बात, बाय यूजिंग, सेकंड पॉइंट है, कैसे और रोक सकते हैं हम लोग, by using nitrogen during packaging, by using nitrogen during packaging. तो ये कैसे होता है, एक्चुअली क्या होता है कि आपने देखा होगा हल्दीराम के स्नैक्स देखे होंगे, ठीक है, या फिर जो आते हैं नमकीन आते हैं बाजार में, बीकानेर भुजिया, ये सब पाँच रुपये वाला पैकेट देखिए, उसमें हवा ज़्यादा भरी होती है। क्यों ज़्यादा भरी होती है नाइट्रोजन? कोई भी पैकेट आप देखेंगे उसमें हवा भरी होती है ताकि वो एरियल ऑक्सीडेशन को रोक सके। नाइट्रोजन में देखो बेटा ट्रिपल बांड होती है नाइट्रोजन में, नाइट्रोजन में ट्रिपल बांड है, सॉरी ज़्यादा बांड बन गया एक, ट्रिपल बांड होता है मुख्य रूप से नाइट्रोजन में।
नाइट्रोजन में ऐसे ट्रिपल बॉन्ड है, तो नाइट्रोजन ट्रिपल बॉन्ड होने की वजह से क्या होता है, केमिकली इनर्ट होता है। कैसा होता है बेटा, केमिकली इनर्ट होता है। और भैया अगर ये केमिकली इनर्ट होता है तो इस वजह से भैया ये रैंसिड नहीं होने देता, ठीक है, ये रैंसिड इसको नहीं होने देगा क्योंकि केमिकली इनर्ट है। नाइट्रोजन केमिकली इनर्ट है नॉर्मल कंडीशन में, तो डज नॉट काज ऑक्सीडेशन, तो does not cause oxidation, does not cause oxidation, तो ऑक्सीडेशन नहीं कराता है। जब ऑक्सीडेशन नहीं कराएगा, ठीक है भैया इसका लिंक भेज देंगे हम। तो ऑक्सीडेशन भैया नहीं कराता है, तो जब ऑक्सीडेशन ये नहीं कराएगा तो रैंसिडिटी प्रिवेंटेड हो जाएगी, रैंसिडिटी प्रिवेंटेड हो जाएगी भैया, तो रैंसिडिटी भैया यहाँ पे रुक जाती है, ठीक है। तो इसलिए जो चिप्स और ये ईटेबल्स होते हैं और इस तरह के सब में क्या होता है, नाइट्रोजन गैस भर देते हैं। और तीसरा क्या हो सकता है भैया, थर्ड हो सकता है भैया keeping the food in refrigerator, keeping the food in refrigerator. भैया भोजन को रेफ्रिजरेटर में रखते हैं, क्यों रखते हैं? क्योंकि at low temperature, low temperature पे बेटा अगर आप देखोगे, जब टेम्परेचर लो होता है भैया तो फैट और ऑक्सीडेशन, फैट और ऑयल का ऑक्सीडेशन जो है बहुत स्लो हो जाता है। ऑयल और फैट का जो ऑक्सीडेशन है, इनका जो ऑक्सीडेशन है वो क्या होता है भैया, उसका प्रोसेस स्लो हो जाता है। तो इस वजह से बेटा इसको हम लोग रखते हैं रेफ्रिजरेशन में, ठीक है। इसके अलावा keeping the food in air tight container, keeping the food कहाँ पे, इन एयर टाइट कंटेनर। पांचवा है भैया preventing exposure of food to light, preventing exposure of food to light. तो ये तो इतने तरीके होते हैं भैया जैसे हम रैंसिडिटी को प्रिवेंट कर सकते हैं बेटा। तो ये रैंसिडिटी को प्रिवेंट करने का तरीका है। तो क्वेश्चन पूछता है oil and fats containing food items are flushed with nitrogen, why? क्योंकि in the presence of oxygen of air, fat present in the fatty acid are oxidized to compound ठीक, which have bad smell, that is the food become rancid. Food कैसे हो जाता है भैया? रेंसिड हो जाता है। Flushing with nitrogen cut off oxygen and protect the food from rancidity. तो इस तरह से भैया ये प्रोटेक्ट करता है, ठीक है। आप सब जुड़े हुए हैं, आप काफ़ी लोग जुड़ गए हैं, सूर्यकांत हैं, देव हैं और शैलेंद्र बेटा, और इसके अलावा प्रखर। आप सबको इसके अलावा मैं रिकॉर्डिंग भी हो रही है, इसके अलावा मैं आ, आपको यूट्यूब का भी इसका लिंक दे दूंगा, यूट्यूब की भी रिकॉर्डिंग इसकी मैं आपके लिए प्रोवाइड कर दूंगा। देखिए साइड में पीछे आपके यूट्यूब पर भी वर्क हो रहा है ये, तो यूट्यूब के लिए भी हम यहाँ पे काम कर रहे हैं साथ में आपके। और जैसे ये देखिए पहले यूट्यूब के लिए, हाँ रिकॉर्डिंग हो रही है, ठीक है। चलते हैं, लौट के आते हैं अपने टॉपिक पे। तो ये हो गया भैया। तो अब इसके साथ इस चैप्टर में कुछ बचा नहीं है। आप एक बार मैं बुक देख ले रहा हूँ, कुछ होगा अगर बचा रहा होगा तो एक बार फिर बात कर लेंगे, नहीं तो और कुछ भी नहीं बचा है, था ही क्या। एक बार पूरे चैप्टर को हम लोग देख लेते हैं। तो इस चैप्टर को जब हमने शुरुआत किया था नेक्स्ट पेज पे, एक चैप्टर भैया आपका इस तरह से ख़त्म हो जाता है। वो चैप्टर कौन सा है? Chemical reactions and equations. ये चैप्टर मैंने इस तरह से, इस चैप्टर को मैंने ख़त्म कर लिया है, लेकिन ऐसा नहीं है कि ये ख़त्म हो गया है। आप में से मैक्सिमम बच्चे ये बताएंगे किसको समझ में आया किसको नहीं समझ में आया, फिर से नहीं तो शुरू करेंगे, फिर से पढ़ाएंगे। जब तक चैप्टर कोई एक नहीं आ जाएगा सबको, तब तक ये कार्यक्रम चलता रहेगा। सबसे पहली बात तो ये था कि इसमें हम लोगों ने काफ़ी कुछ पढ़ा था। सबसे पहले ये पढ़ा था what is the chemistry, chemistry क्या है ये पढ़ा था। दूसरा पढ़ा था भैया मैटर, और मैटर के हमने दो टाइप पढ़े थे, क्लासिफिकेशन पढ़ा था, ठीक है। तो इसमें चेंजेस पढ़े थे, मैटर में चेंजेस क्या होते हैं ये पढ़ा था। फिजिकल चेंज देखा था, फिजिकल चेंज, फिजिकल चेंज देखा बेटा, केमिकल चेंज देखा जो आपने पढ़ा। फिर इसका करेक्टराइजेशन देखा आपने, कैसे करेक्टरिस्टिक होते भैया, करेक्टरिस्टिक आप एक chemical reaction देखा गया। इसमें देखा गया भैया चेंज इन टेम्परेचर। इस चैप्टर, ये चैप्टर हो गया खत्म। हम लोगों ने क्या क्या पढ़ा था इस चैप्टर में, क्या क्या है उस पर डिस्कस कर रहे हैं। और आप सभी बच्चे, काफ़ी लोग देर से जुड़े हैं, तो हो सकता है इस चैप्टर में फिर से अभी पढ़ाऊँ, या तो अभी पढ़ाऊँगा या तो फिर और सारे चैप्टर ख़त्म करने के बाद पढ़ाऊँगा, जैसा आप लोग कहेंगे। क्या कहते हैं, अभी इसको मैंने चैप्टर को ख़त्म कर लिया है, इस चैप्टर को फिर से एक बार पढ़ा जाए या फिर पूरा आगे अगला चैप्टर पढ़ाएं, पूरा पढ़ाने के बाद फिर से पढ़ाएं, तीन चार बार पूरी CHEMISTRY चलेगी।
Session का।
लास्ट क्या था भैया?
सर लास्ट तीन Session का पीडीएफ नहीं भेजे हैं।
अच्छा ठीक है, मैं भेज दूंगा, भेज दूंगा अभी।
सर उस
चेंज इन कलर है, तो ये कुछ चेंज इन फिजिकल स्टेट है। तो ये सब भैया हम लोगों ने पूरा पढ़ा था इधर का, और लास्ट कुछ Session पीडीएफ नहीं किया तो अभी मैं भेज दूंगा। आज रेंसिडिटी से मैं पढ़ा हूँ और कुछ ज़्यादा बचा नहीं था। अच्छा, बैलेंसिंग सबको आती है कि नहीं आती है? मेन मेन टॉपिक इसके क्या है, मैं एक बार फिर से आज बैलेंसिंग में एक बार फिर से डिस्कशन कर लेता हूँ कि बैलेंसिंग करते कैसे हैं, और कुछ सवाल अगर आप करना चाहोगे तो एनसीईआरटी का हम लोगों ने किया था, आप लोग को याद होगा, सबने जल्दी बताया, फिर इसके बाद टाइप आया, फिर ये टॉपिक के साथ खत्म हो गया। तो ज़्यादा कुछ था ही नहीं इस चैप्टर में। अब नेक्स्ट चैप्टर हमारा शुरू होगा इसके बाद, और नेक्स्ट चैप्टर जो शुरू होगा तो अभी सत्रह सोलह पंद्रह सोलह मिनट क्लास हुई है, अभी और चलेगा। तो अभी नेक्स्ट चैप्टर जब हम शुरू कर देंगे भैया, इसके बाद जो है आ, एक दो हम एक काम करते हैं, हम आपको पहले पढ़ाते चलते हैं एक बार पूरा, एक बार आप भी देखते चलो chemistry, फिर एक बार खत्म होने के बाद फिर दोबारा शुरू कर लेंगे। इसको दो तीन बार टोटल पढ़ाना है, दो तीन बार टोटल मुझे पढ़ाना है। तो जहाँ तक है हम नेक्स्ट चैप्टर शुरू कर देंगे जल्दी ही, पूरा कम से कम तीन बार पढ़ाना है अभी, और स्लोली स्लोली अब बहुत तेज़ हो सकता पढ़ाए हूँ। तो बैलेंसिंग वगैरह ये आप लोग ये बताना कि बैलेंसिंग वगैरह आई है कि नहीं आई समझ में, नहीं आई होगी तो फिर से बताते हैं, लौट के चलेंगे फिर से एक एक चीज़ पढ़ेंगे। तो क्या करें अभी कि फिर से पढ़ाएं या फिर आगे वाला पढ़ाएं? मैक्सिमम लोग बोलिए जो जो लोग हैं अभी। सूर्यकांत बताओ क्या करें भैया, फिर से चैप्टर
सर आप
एक बार रिपीट कर देना पूरा चैप्टर आराम से स्लोली स्लोली, अभी फर्स्ट टाइम पढ़े होगे सब लोग।
हाँ सर।
चलो भैया ठीक है, अब एक बार ये पूरा चैप्टर जो है फिर से पढ़ा देते हैं हम आराम से। आपकी बात बल्कि सब लोग एक काम करना, मेरे साथ ही लिखते चलना, मैं नोट्स भी बनाता चलूँगा साथ में, और लिखते चलेंगे हम लोग फिर से पूरा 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 लिखते चलेंगे। तो इससे ये फ़ायदा होगा कि वही वाले नोट्स जो है,
नोट्स बना लेते हैं।
हाँ तो सब साथ साथ लिखते चलेंगे तो ये फ़ायदा हो जाएगा कि आ, नोट्स भी आपकी बन जाएगी स्कूल के लिए, फिर परेशान नहीं होना भैया। चलिए फिर शुरू कर देते हैं chemical reaction क्वेश्चन, आज से ही शुरू कर देते हैं, शुभ मुहूर्त है। Chemical reaction and equation, ये तो है भैया चैप्टर। चलिए देखते हैं क्या क्या चीज़ें हैं इसमें पढ़ना हमें। सबसे पहले तो chemical reaction और equation है, पहले भैया हम लोग chemistry पढ़ते हैं। तो ये चीज़ क्या है, chemistry कैसे डिफाइन करेंगे हम लोग। ये ब्रांच ऑफ साइंस है, branch of science which deals with Study of matter dealing with the composition, ठीक है, structure, properties and and changes occurring in the matter. ये तो भैया हुई chemistry. Chemistry के फादर कौन है भैया? लेवाइजियर है। लेवाइजियर भैया फादर ऑफ chemistry है, ठीक है। लेवाइजियर एक महान आत्मा है, वही फादर ऑफ chemistry भी है भैया। तो अगर आप देखें कौन है लेवाइजियर साहब, तो ऐसे चित्र होगा नहीं, बहुत पुराना ऐसे बना होगा। देखिए मेरे यूट्यूब पे काम चल रहा है, वीडियोज जा रहे हैं लोगों के। तो लेवाजियर कौन थे अगर हम देखें, बड़ा स्लो चल रहा है। अच्छा हम लौट के आते हैं, बाद में देख लेंगे हम लोग कौन है। नहीं आ तो गया, चलिए नहीं छप रहा तो हम आगे आ जाते हैं, अपने टॉपिक पढ़ाते हैं। फादर ऑफ chemistry लेवाजियर है, तो इतना नोट कर लीजिए भैया सब लोग,
हो गया सर।
ठीक है बेटा। अब इसके बाद है चेंजेज मैटर है। मैटर क्या है हम लोग जानते भैया, पहले से पढ़ते आए हैं। मैटर, एनीथिंग ऑक्यूपाई स्पेस है, mass called as matter. Occupy space and have mass, ये मैटर है। तो मैटर में थोड़े से चेंजेज आ सकते हैं कभी कभार, और जो चेंजेज आते हैं भैया दो तरह के होते हैं। तो एक तो होता है फिजिकल चेंज और एक होता है केमिकल चेंज। फिजिकल चेंज क्या होता है? जिसमें कोई नया सब्सटेंस नहीं बनता, मॉलिक्यूलर अरेंजमेंट है बस, कोई नया सब्सटेंस नहीं बनता। इसमें क्या होता है भैया? New substances formed.
एग्जाम्पल देखिएगा, बॉइलिंग ऑफ वाटर है, dissolving of salt in water. इसका एग्जाम्पल क्या है? Formation of curd, burning of wood. तो ये है। तो ये भैया फिजिकल चेंज है और ये है केमिकल चेंज है। नया सब्सटेंस बनेगा, नया सब्सटेंस नहीं बनेगा, तो ये इस तरह से है। तो एक बार इतना नोट कर लीजिए। आज चूंकि अब शुरुआत कर दिए हैं हमको, आप, अ, लगभग दो दिन अगले, मैं तीन दिन में मैं ख़त्म कर दूंगा इसको। तो आज बहुत देर तक नहीं चलेगा, आज वैसे प्रॉब्लम्स की वजह से काफ़ी डिले हो गया, तो आज यहीं पर रोकेंगे।